हेलो एंड नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल पर। और आज हम जिस टॉपिक के बारे में डिस्कस करेंगे वो है चौहानों का महत्वपूर्ण शासक पृथ्वीराज तृतीय। तो पृथ्वीराज तृतीय के बारे में चलिए शुरू करते हैं। पृथ्वीराज तृतीय का जो शासनकाल है वो है ग्यारह सौ अठहत्तर ईस्वी से लेकर ग्यारह सौ बानवे ईस्वी तक। ग्यारह सौ बानवे में तराइन का द्वितीय युद्ध होता है और यहीं पर इनका जो शासन कार्य है वो समाप्त होता है। prithviraj chauhan की तीन उपाधियां हैं। एक तो है दल पुंगल, एक है सपादलक्षपति, जो सांबर के चौहान है उन्हें सपादलक्षपति कहा जाता है, और राय पिथौरा। ये जो है ये तीन उपाधियां हैं वो किनकी है? पृथ्वीराज तृतीय की। पृथ्वीराज तृतीय के पिता का नाम है सोमेश्वर और माता का नाम था कर्पूरी देवी। prithviraj chauhan अल्पायु में यानी कि ग्यारह वर्ष के समय में ही जब prithviraj chauhan ग्यारह वर्ष के हुए तभी वो क्या बन गए थे? शासक बन गए थे। अतः प्रारंभ में जो इनकी माता है कर्पूरी देवी, वो इनकी क्या थी? संरक्षिका थी। कर्पूरी देवी त्रिपुरी यानी एमपी के कलचुरी वंश की राजकुमारी थी। एमपी के कलचुरी वंश की राजकुमारी कौन थी? कर्पूरी देवी, यानी prithviraj chauhan की माता। पृथ्वीराज को प्रारंभिक समय की समस्याओं की समाप्ति अपने मंत्री केमास या कदमवास की सहायता से की थी। तो शुरुआत में शुरुआती जो समस्या है वो अल्पायु, prithviraj chauhan अल्पायु थे, इसलिए उन्होंने जो शुरुआत की जो समस्या है उनका जो समाधान किया केमास या कदमवास की सहायता से। पृथ्वीराज ने ग्यारह सौ बयासी में, कब? ग्यारह सौ बयासी में महोबा के चंदेल वंश का शासक कौन था? परमर्दि देव को पराजित किया। ग्यारह सौ बयासी में जो चंदेल वंश का शासक था कौन था? परमर्दि देव, उसको क्या कर दिया? पराजित कर दिया। इस युद्ध में चंदेल सेनापति आला और उदल मारे गए। आला और उदल किनके सेनापति थे? चंदेल सेनापति थे। अर्थात हम पूछें, अगर पूछ ले कि किस किस, किस शासक के सेनापति थे तो वो हो जाएगा परमर्दि देव। और ये शासक कहाँ का था? चंदेल वंश का शासक था। पृथ्वीराज ने पुंजन राय को महोबा या बुंदेलखंड का प्रशासक नियुक्त किया। जो पुंजन राय है उसको महोबा और बुंदेलखंड ये दोनों एक ही रियासत है। महोबा या बुंदेलखंड का प्रशासक नियुक्त किया। पृथ्वीराज ने ग्यारह सौ सत्तासी ईस्वी में गुजरात के सोलंकी वंश यानी कि चालुक्य वंश के शासक भीम द्वितीय को पराजित किया। कब? ग्यारह सौ सत्तासी ईस्वी में गुजरात के सोलंकी वंश चालुक्य वंश के शासक भीम द्वितीय को पराजित किया। पृथ्वीराज के समकालीन जो कन्नौज का शासक था वो था जयचंद गहड़वाल। कन्नौज का जो शासक था वो था जयचंद गहड़वाल। अब देखते हैं prithviraj chauhan और शिहाबुद्दीन यानी मोहम्मद गौरी के मध्य का जो संघर्ष है, जो युद्ध है उनके बारे में। prithviraj chauhan और मोहम्मद गोरी के मध्य दो प्रकार के युद्ध हुए थे। वो थे, पहला था तराइन का प्रथम युद्ध और तराइन का द्वितीय युद्ध। पहला हुआ था ग्यारह सौ इक्यानवे, यानी पहला और एक, दूसरा और दो ग्यारह सौ बानवे। दोनों किन किन के बीच में? पृथ्वीराज मोहम्मद गोरी, पृथ्वीराज मोहम्मद गोरी। पहले में गोरी पराजित हुआ था और दूसरे में कौन पराजित हो गया? prithviraj chauhan. चलिए आगे चलते। तृतीय के जो सेनापति थे उनमें मुख्य सेनापति थे गोविंदराज चंदेल और खांडेराव। ये prithviraj chauhan के क्या थे? मुख्य सेनापति। मिन्हाज सिराज के अनुसार prithviraj chauhan को तराइन के मैदान में ही मार दिया था। मिन्हाज सिराज कहते हैं कि prithviraj chauhan है उसको तराइन के युद्ध में ही मोहम्मद गोरी ने मार दिया था। याद करना भी आसान है, याद कर लो। देखो मिन्हाज में मैं आता है और मैदान में भी मैं आता है, अर्थात किसने कहा कि युद्ध के मैदान में ही मार दिया गया? मिन्हाज सिराज ने। अब हसन निजामी क्या कहते हैं? हसन निजामी के अनुसार पृथ्वीराज ने गोरी की अधीनता स्वीकार कर ली थी। हसन निजामी कहते हैं कि तराइन के द्वितीय युद्ध में prithviraj chauhan ने मोहम्मद गौरी की है वो अधीनता स्वीकार कर ली थी और उनके परिणाम से क्या हुआ? गोरी ने पृथ्वीराज को अजमेर का राज्य वापस सौंप दिया और दिल्ली का क्षेत्र पृथ्वीराज से लेकर ऐबक को दिल्ली का प्रशासक नियुक्त किया। हसन निजामी कहता है कि पृथ्वीराज ने गोरी की अधीनता स्वीकार कर ली और क्या हुआ, उन्हें अजमेर का शासक बना दिया गया और दिल्ली का शासक पृथ्वीराज से लेकर किसको दे दिया? ऐबक को दे दिया। हसन निजामी के इस कथन की पुष्टि अजमेर से प्राप्त एक सिक्के से होती है। हसन निजामी का जो कथन है इसकी पुष्टि अजमेर से एक सिक्का मिलता है जिस पर एक तरफ तो prithviraj chauhan और दूसरी तरफ लिखा हुआ है मोहम्मद बिन साम। यानी एक तरफ तो prithviraj chauhan लिखा हुआ हिंदी हिंदू और एक तरफ लिखा हुआ मोहम्मद बिन साम यानी मोहम्मद गोरी का लेख। चंद्र बरदाई के अनुसार पृथ्वीराज को गजनी ले जाया गया जहां उस, उसे अंधा कर दिया। चंद्र बरदाई, चंद्र बरदाई के अनुसार चंद्र बरदाई ने लिखा पृथ्वीराज रासो। तो चंद्र बरदाई ने पृथ्वीराज रासो में यही लिखा है कि पृथ्वीराज को गजनी ले जाया गया और जहां पर उनकी आंखें फोड़ दी गई और prithviraj chauhan ने शब्द भेदी बाण से मोहम्मद गोरी की हत्या कर दी। तो चंद्र बरदाई तो कहता है कि गजनी ले गए, मिन्हाज सिराज कहता है कि मैदान में ही मारा गया और हसन निजामी कहता है कि मोहम्मद गोरी, मोहम्मद गोरी की अधीनता है वो prithviraj chauhan ने स्वीकार कर ली। अब prithviraj chauhan के जो विद्वान हैं वो एक तो है जयानक, एक है जनार्दन, एक है चंद्रबरदाई, एक है पृथ्वी भट्ट, एक है विद्यापति गौड़, एक है वागीश्वर, एक है आशातर। कुछ विद्वानों का कहना है कि चंद्रबरदाई का दूसरा नाम क्या है? पृथ्वी भट्ट। कुछ विद्वान कहते हैं कि चंद्रबरदाई और पृथ्वी भट्ट दोनों एक ही व्यक्ति।
पृथ्वीराज ने पद्मनाथ के नेतृत्व में कला एवं संस्कृति विभाग की स्थापना की थी। कला एवं संस्कृति विभाग की जो स्थापना है वो पद्मनाथ के नेतृत्व में prithviraj chauhan ने की थी। तो prithviraj chauhan के बारे में मुख्य मुख्य जो तथ्य है वो हमने सम्मिलित कर लिए, जो एग्जाम की दृष्टि से महत्वपूर्ण है। Thank you, धन्यवाद।